नमस्कार दोस्तों, cricket with Sachin Bora में फिर से एक बार आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे दोस्त ये बोल रहे हैं कि मैंने एक maxwell का stance बताया था कि tennis ball में stance कैसा होना चाहिए। मैं अभी आपको फिर से दोबारा एक बार रिपीट करके बताऊंगा। दोस्तों, उस stance में बहुत सारे दोस्त ये बोल रहे हैं कि उनको off side में मारने में दिक्कत आ रही है, क्योंकि हमारा फेस लगभग लेग की तरफ हम जो अपना एंगल बना रहे, तो जब सडनली ऑफ में यॉर्कर बॉल आ रही है और ऑफ में ऊंची बॉल आ रही है तो हम उसको नहीं मार पा रहे। दोस्तों, एक बात मैं क्लियर कट बता देता हूँ, कभी भी आप कोई चीज़ चेंज करते हैं ना, थोड़े दिन तक ज़रूर परेशानी होती है। किसी भी चीज़ में, चाहे कोई भी चीज़ ले लो, हर चीज़ में स्टार्टिंग में परेशानी होती है, बट उस परेशानी को दूर आपने करना है। कैसे करना है वो मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। इसमें आपका मैक्सिमम जो चीज़ है, मैक्सिमम छक्के लेग में, स्ट्रेट में, ऑन साइड में लगते हैं tennis ball में, off side में चौके लगते हैं, छक्के बहुत कम लगते हैं। इसलिए ज़्यादा आपका ध्यान लेग की तरफ होना चाहिए। अब जो बॉल आप बोल रहे हो कि बॉलर कंटिन्यू off side में दे देता है, उसका भी मैं सॉल्यूशन आपको बताऊंगा कैसे प्रैक्टिस करना है, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बॉलर अगर ऑफ में बॉल दे रहा है तो आपके पास और भी tips है। आपने maxwell को देखा होगा, वो इतना लेदर बॉल से भी वो इतना ज़्यादा चौड़ा बिल्कुल open chest stance बनाता है, उसके बाद भी वो ऑफ में भी मार देता है। तो आपने भी उसी टाइप से प्रैक्टिस करनी है। जब प्रैक्टिस करोगे तब आपको आएगा। अगर आप सोच रहे कि एक ही दिन में आप सोच रहे कि off side में भी आप मार लेंगे उस तरह से, तो ये थोड़ा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि maxwell जो है एक बहुत बड़ा बल्लेबाज है, बहुत सारी प्रैक्टिस करते हैं वो लोग। तो आपने भी उसी टाइप से करना है। आपको ये नहीं लगना चाहिए कि मैं मेरे से ये होगा ही नहीं, बिल्कुल होगा आपके कहने। मैं बताऊंगा यॉर्कर बॉल में भी और ऊंची बॉल में भी दोनों टाइप से आप किस किस टाइप से मार सकते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस करना जरूरी है तभी जाके ये आएगा। ज़्यादा फोकस हमारा ऑन साइड या स्ट्रेट में होना चाहिए, क्योंकि tennis ball में मैक्सिमम छक्के इस साइड को लगते हैं, वहाँ चौके लगते हैं तो वहाँ भी आप आसानी से खेल सकते हो। आपने इसकी आदत बनानी पड़ेगी, हैबिट बनानी पड़ेगी। अब मैं आपको खेल के बताता हूँ कि किस टाइप से आपने खेलना है।
दोस्तों, ये फुल लेंथ की बॉल है, देखिए ऑफ में इस तरह से आप चौका मार सकते हैं। दोनों तरफ शॉट सेम stance में मैं मार के दिखाऊंगा। ये देखिए off side सेम पीछे हट के, ये देखिए ये सेम stance एकदम सेम है। जो लोग ये बोल रहे हैं कि ऑफ में खेलने में दिक्कत हो रही है, आप इस तरह से प्रैक्टिस करें। दोनों साइड के लिए रेडी रहिए। सिर्फ फुट का है, पैर का है। देखिए off side मारना है तो बायां पैर आगे लाना है और लेग में मारना है तो दाहिना पैर पीछे ले जाना, भाई इतना ही अंतर है। stance एकदम सेम है। आप देख लीजिए दोनों साइड को किस टाइप से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, किस टाइप से मैं शॉट मार रहा हूँ। ये देखिए हल्का सा पैर पीछे किया और ये देखिए पीछे भी आप मार सकते हैं इस तरह से। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आप नहीं मार सकते off side में। off side में चौके भी लग सकते हैं, छक्के भी लग सकते हैं इस तरह से। देखिए ये देखिए लेग में मारने में सिर्फ पैर का डिफरेंस है, पैर पीछे जाएगा। इसमें देखिए ये कट स्क्वायर कट मारना है ऊपर सहवाग की तरह अपर कट मारना, पीछे हट के मारना है इस तरह से। तो बहुत सारे तरीके, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे नहीं होगा। शुरू में आपको लगेगा कि नहीं लगेंगे हमसे शॉट, लेकिन धीरे धीरे इस तरह से आप दोनों साइड के लिए रेडी रहेंगे और इस तरह से मारेंगे।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि इस तरह के आने वाले सारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you, धन्यवाद।